सो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आप लोग credit card में minimum due amount pay करते हैं तो इसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान आपको देखने को मिलते हैं। इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहना है। जैसे कि दोस्तों आप लोग मान लीजिए मेरे पास HDFC bank का credit card है और इसका जो बिल जनरेट होता है हर महीने तेईस तारीख को बिल जनरेट होता है। बिल जनरेट होने के बाद आपको पंद्रह से बीस दिन का टाइम मिल जाता है अपना पेमेंट करने का। जैसे कि दोस्तों आपका बिल जनरेट होता है तो यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, टोटल अमाउंट और यहाँ पर minimum due amount देखने को मिल जाता है। सबसे पहले दोस्तों समझते हैं कि minimum due amount किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। credit card से बीस हजार रुपए खर्च किए हैं तो यहाँ पर दोस्तों बीस हजार का आप पाँच परसेंट निकालेंगे तो एक हजार रुपए आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपका जो एक हजार रुपए रहेगा तो minimum due amount बन जाएगा। अगर दोस्तों आप लोग यहाँ पर एक हजार रुपए अपना minimum due amount pay कर देते हैं, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके पास उन्नीस हजार रुपए बचते हैं, जो कि दोस्तों अगले बिल जनरेट होने के बाद आपको पेमेंट करना होता है। उन्नीस हजार रुपए बचे हैं तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप लोग minimum due amount pay करते हैं तो यहाँ पे तीन से साढ़े तीन परसेंट का आपको बचा हुआ अमाउंट में इंटरेस्ट देना होता है, प्लस अठारह परसेंट का जो जीएसटी चार्ज रहता है उसको भी आपको देना होता है। यहाँ पर उन्नीस हजार का तीन परसेंट निकालेंगे तो पाँच सौ सत्तर रुपए तीन परसेंट आपका निकलेगा। उसके बाद इसमें दोस्तों आपका अठारह परसेंट जीएसटी लगेगा तो यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ दो रुपए आपका जीएसटी बनेगा। टोटल यहाँ पे छह सौ बहत्तर रुपए आपके हो जाएंगे। यानी कि दोस्तों आपका जो अगले महीने बिल जनरेट होगा तो आपको उन्नीस हजार छह सौ बहत्तर रुपए का पेमेंट करना होगा। आपने यहाँ पर दोस्तों छह हजार रुपए और खर्च कर दिए, यानी कि यहाँ पे पच्चीस हजार रुपए आपका बन जाएगा टोटल अमाउंट। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अगले महीने जब आपका बिल जनरेट होगा तो पच्चीस हजार के ऊपर तीन परसेंट का इंटरेस्ट प्लस अठारह परसेंट का जीएसटी यहाँ पे देना होता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आप लोग minimum due amount pay करते हैं तो इसके क्या फायदे आपको देखने को मिलते हैं। जैसे कि दोस्तों मान लीजिए आपने minimum due amount pay कर दिए हैं तो यहाँ पे लेट फीस से आप बच सकते हैं, आपको किसी भी प्रकार की पेनाल्टी नहीं लगेगी। और दोस्तों इसके साथ आपका जो सिविल स्कोर रहेगा डाउन नहीं होगा, अच्छा सिविल स्कोर भी रहता है, तो इसके आपके फायदे देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि अगर आप लोग minimum due amount pay करते हैं तो इसके क्या नुकसान आपको देखने को मिलते हैं। जैसे दोस्तों मान लीजिए आप बार बार minimum due amount pay कर रहे हैं, एक दो महीने से एक साल से minimum due amount pay कर रहे हैं, तो यहाँ पर हो सकता है दोस्तों आपको दूसरी कंपनी से लोन ना मिले या फिर credit card ना मिले और साथ में आपका सिविल स्कोर है वो भी डाउन हो सकता है। इसलिए दोस्तों आपको बार बार minimum due amount payment नहीं करना है। अगर मान लीजिए आपके पास किसी भी महीने पैसे नहीं है, एक महीने दो महीने पैसे नहीं है, अगले महीने आपके पैसे आने वाले हैं, तो एक दो बार आप minimum due amount pay कर सकते हैं और तीन परसेंट का इंटरेस्ट प्लस अठारह परसेंट जीएसटी के साथ पेमेंट कर सकते हैं। सो आप लोग समझ गए होंगे कि अगर आप लोग भी credit card के minimum due amount को पे करते हैं तो आपको क्या फ़ायदे और क्या नुकसान देखने को मिलते हैं। सो I hope कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक जरूर से करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।